वेलकम टू मैं चैनल अकाउंट्स डिपार्टमेंट आज हम लोग बनाने वाले हैं इंस्टॉल्मेंट पेमेंट सिस्टम के कॉश्चन नंबर सेवन को कॉश्चन नंबर सेवन में हम लोगों को कैश प्राइस फाइंड करना है तो सबसे पहले हमारा 1-5-1 पाइस इंस्ट्रमें तो सबसे आजनद और से निकले में हमारा देंगा देंगा एक सक्वाहिए सट्दिस खेंगा करेंगे श्दुत मनेजना के व चल्ग के घ्याहिए के का दद डीच निवम्हेए कि ए map द टोट पूर्ट स्टार चुक्सी ल 10 प्रीच चाहरी कटा दो जटने मेरे मेदे एक रिषक ऐसे निलिके सीर्ट जनने मेद भी कानि चानधी मतल slipping आigा इस तियों को다ई निलिके साथ्मिट्वशर छी्टम का एक ड़िए को देखें लाह जांगे तो का है निलिके साथ्भें यह हो जाएगा हमारा 1 january से लेकर 30th June 2003 का ही निकलेगा यह निकलेगा यह 1st half month का 2nd 30th June 2003 इसमें भी हम लोग फिर अट करते जाएंगी 6000 अमारा इंस्टाल्मेंट था प्लस 2nd half month का हमारा जो चैश पैस तो से अट कर देंगे 5442 अर इंट्रेस्ट हम लोग निकाल लेंगे तो लिखेंगे 5 divided by 105 यह जाएगा हमारा 817 इंट्रेस्ट इंट्रेस्ट देन हम लोग इसको अब माइनस कर लेंगे इंस्टाल्मेंट में से तो लिखेंगे 6000 माइनस 817 यह जाएगा हमारा 5183 कैश पैस हो गया 3rd year का अब हम लोग 4th निकाल लेते हैं तो लिखेंगे 4th यह हो जाएगा हमारा 1 July से 31st December 2002 1 July to 31st December यह 2002 का हो जाएगा हमारा 2002 देन उसके बाद सारे कैश पैस को हम लोग एड करेंगे 6000 प्लस 5,714 प्लस 5,442 प्लस 5,183 थर्ड यह तक कैश पैस को हम लोग एड कर लेंगे इंटो 5 divided by 105 यह हो जाएगा हमारा इंट्रेस 1064 देन इसको मलोग अब इंस्ट्राल्में में से मानस कर लेंगे तो लिखेंगे 6000-1064 यह जाएगा कैश प्राइस हमारा 4936 यह होगे हमारा कैश प्राइस फोर्त का अब हम लोग लास्ट निकाल लेंगे लिखेंगे 5 यह हो जाएगा हमारा 1 जैन्वरी तो 30 जून 2002 जिस टाइम वो खरीदा था आसेट्स को तो 30 जून 2002 अब इसमें अम लोग जितना भी कैश पैस अभी तक निकाल लेंगे उसको एड करेंगे ले 5th installment के साथ तो तो जो हमारा 6000 प्लस 5714 प्लस 5442 प्लस 5183म2 कोले णिकाल लेंगे चामारा घ्लक लिए कह 1 जाएगा 3299 लिखें के 1299 तो इसको एड इसको मैं मैंसuje मैंस कर लेंगे तो लिखेंगे 6,000-1,299 यह cash price आजाएगा हमारा 4,701 अब हम लोग cash price सारे मन्त के cash price को add करके निकाल लेंगे तो total कर लेते हैं cash price को तो लिखेंगे cash price add कर लेंगे सबको तो लिखेंगे 5,714 plus 5,442 then हो जाएगा 5,183 then है हमारा 4,936 and last है हमारा 4,701 सबको add कर लेंगे सारे cash price को इसमें कोई भी down payment नहीं हुआ था तो हम लोग सारे cash price को add करके total लिख लेंगे यह total हो जाएगा हमारा 25,976 या जाएगा हमारा cash price total अब इसके बाद हम लोग बनाएंगे ledger जो की question में बोला है चलिए अब हम लोग बना लेते हैं vendor का account इसमें vendor का account बोला है बनाने तो सबसे पहले वो जाएगा हम जाएगा है अपना हायर पर्चेसर जो था तो वह फो में लिखे लेंगे 2002 अब लिखे लेंगे 2002 अब लिखे लेंगे 2002 अब यह यह पर窃 की अब लिखे लेंगे पहला इंस्टॉल्मेंट देगा अपना तू कैश अकाउंट हमारे इंस्टॉल्मेंट था 6,000 का तो हमनों लिख लेंगे 6,000 and then assets की value तो लिखेंगे buy assets account यह 30th June को half month का था तो इसलिए 30th June हो जाएगा हमारा हो गया आपे buy assets account आसेट हमारा 25,976 का then हो जाएगा हमारा interest suspense account सारे interest जतना हम लोग ने निकाला था सबको add करके लिख लेंगे तो हो जाएगा हमारा buy interest suspense account यह हो जाएगा हमारा 4,024 सारे interest को add करके लिखेंगे लिखेंगे 2 balance cd यह cd हो जाएगा sorry then total कर लेंगे total करेंगे तो यह हमारा आता है 30,000 credit side तो हमनो लिखेंगे credit side में 30,000 then debit side में 30,000 then हमारा closing balance बजाएगा 24,000 then हम लिखेंगे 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 22,000 के july में open कर लेंगे तो लिखेंगे 1 July buy balance BD opening balance हो जागा हमारा 24,000 का लिखेंगे 24,000 then अभी यह सेफ अपना इंस्ट्लमेंट देगा तो लिखेंगे 2 cash account यह 31st December को देगा installment अपना second तो लिखेंगे 2 cash account, 6000 हो जाएगा यह हमारा then closing balance, 2 balance cd, total कर लेंगे, यह total हो जाएगा हमारा 24,000, credit side b, 24,000 and 24,000 debit side then closing balance बच जाएगा 18,000, इस 18,000 को वो 2003 के 1 January को open करेगा, तो लिख लेंगे 2003, 1 January, यह हो जाएगा हमारा buy balance bd, then हो जाएगा हमारा 18,000, तो अपना third installment देगा, higher purchaser, तो लिख लेंगे 30th June को देगा, third installment to 2 cash account, यह हो जाएगा हमारा 6,000, फिर से देगा, then हमारा closing balance बच जाएगा, तो लिखेंगे 2 balance cd, total कर लेंगे, 18,000 credit side b, and 18,000 debit side b, then हमारा closing balance बच जाएगा 12,000, इस 12,000 को वो फिर अपने 2003 के July में open कर लेगा, तो हमनों लिखेंगे 1 July, by balance bd, 12,000, then अपना 4th installment देगा, तो हमनों लिख लेंगे, यह देगा 31st December को, 2 cash account, यह हो जाएगा 12,000, 6,000 देगा installment, then हमारा closing balance बच जाएगा, तो टोटल कर लेंगे सबसे पहले, यह हो जाएगा हमारा 12,000, then debit side b, 12,000, and then closing balance हमारा बच जाएगा 6,000, इस 6,000 को वो last अपना देदेगा, 5th half month में, तो यह open कर लेगा 2004 के 1 January को, यह हो जाएगा हमारा buy balance bd, 6000 हो जाएगा यह, and then अपना last installment भी 6000 का देदेगा, लिखेंगे 30th June, to cash account, यह हो जाएगा हमारा 6000, अब कोई भी closing balance नहीं बचेगा, क्योंकि installment complete हो चुका है, तो टोटल कर लेंगे, 6000, and credit side b 6000, यह हो गया हमारे question number 7 का solution, अब इसके बाद हम लोग बनाएगे question number 8 का solution, question number 8 में हम लोगों को 3 years का निकालना है interest, सबसे पहले हम लोग cash price लिख लेंगे, जितना दिया है question में, इसमें cash price है, हमारा 6450 का, लिख लेंगे 6450, इसमें down payment भी हुआ है, तो लिखेंगे down payment को minus कर लेंगे, लिखेंगे down payment, यह हमारा 1000 का down payment, तो 1000 minus कर लेंगे, यह हमारा बचेगा 5450, अब इस 5450 में हम लोग 3 साल का interest निकाल लेंगे, तो सबसे पहले हम लोग 2002 का निकालेंगे, तो लिखेंगे 1st, यह हमारा 2002, यह निकलेगा अपार 5450 की ऊपर, तो लिखेंगे 5450, तो लिखेंगे 5% तो 5 divided by 100 यह हमारा 273, यह interest हो गया, इसको अब लोग 2,000 का है, तो 2000 minus 273 यहागा 1,727, यह cash price हो गया हमारे 1st year का, then 2nd year का निकाल लेंगे, तो लिखेंगे 2nd, माइनस कर लेंगे सबसे पहले 5450 में से, यह 2003 का निकलेगा, 5450 minus 1727, यह हमारा बच जाएगा 3723, इसके उपर अब लोग इंटरेस निकाल लेंगे, तो लिखेंगे 3723, into 5 divided by 100, यह जाएगा हमारा 186, minus कर लेंगे, तो यह हमारा बच जाएगा 1814, यह cash price होगे हमारे 2nd year का, अब हम लोग 3rd year का निकाल लेंगे, लास्ट year का, तो 2004 का निकाल लेंगे, यह हो जाएगा हमारा, minus कर लेंगे 3723, minus कर लेंगे 1814, तो यह हमारा लास्ट year का cash price हो जाता है, यह हमारा बच जाएगा 1909, यह cash price हो, इंट्रेस निकाल लेंगे, तो इंस्टॉल्मेंट में से माइनस कर देंगे, लिखेंगे 2000-1909, यह हमारा इंट्रेस बच जाएगा 91 का, इसके बाद हम लोग बना लेंगे ledger, जो की कोशर में बोला है, बनाने, अब बना लेते हैं इसमें vendor का account, तो vendor का account में सबसे पहले, वो down payment दिया था, higher purchaser, तो हम लोग लिखेंगे 2002 में 2 cash account, down payment का यह 1000 दिया था, 1000 देन उसके बाद इंस्टॉल्मेंट दिया था अपना पहला, तो हम लिखेंगे 2 cash account, 2000 का इंस्टॉल्मेंट था, 2000 दे देगा, then उसके पाद assets, buy assets account, assets था हमारा 6450 का, then इसमें हमारा हो जाएगा buy interest suspense account, इसमें question में बोला है कि last third year में higher purchaser, जो था, वो assets को sell कर दिया था, तो इसमें हम लोग सिफ 2 year के interest को add करेंगे, तो या जाएगा हमारा 459, क्योंकि last 1st January को 2004 के 1st January को तो वो sell ही कर दिया था, इसलिए हमारा last interest add नहीं होगा, तो हम लोग टोटल कर लेंगे और closing balance निकाल लेंगे, total हो जाएगा हमारा 6909, and debit side भी 6909, then closing balance बद जाएगा हमारा 3909, अब second year में open कर लेगा higher purchaser, 2003 के 1st January को तो लिखेंगे by balance BD, यह हो जाएगा हमारा देगा अपना second installment, 2000 का, then उसके बाद closing balance बद जाएगा हमारा 2 balance CD, टोटल कर लेंगे, total कर लेंगे, total करेंगे हमारा हो जाएगा 3909, debit side भी 3909, then our closing balance बद जाएगा 1909, then इस 1909 को higher purchaser अपने last year में open करेंगा, and इसे question में बोला है कि जितना उसके पास last closing balance बद रहा था, वह सारा higher vendor को दे करके, उसके installment को settle कर दिया था, तो यह हो जाएगा हमारा 1909, and then यह पूरा दे देगा higher vendor को cash, लिखेंगे 2 cash account, 1909, यह हो गया हमारे vendor का account, total कर लेंगे, 1909, and then debit side भी 1, credit side भी 1909, यह हो गया हमारा vendor का account, इसके बाद हम लोगों का assets account बनाना है, अब हम लोग बना लेते हैं, अब हम लोग बना लेते हैं, तो सबसे पहले इसमें vendor का account से आया है, तो अबनों लिखेंगे 2 vendor account, इसमें assets का value 6450 की, तो अबनों लिखेंगे 6450, then higher purchasers इसको depreciate करेगा, तो अबनों लिखेंगे by depreciation account, इसमें 20% का depreciation है, तो अबनों लगाएंगे 6450 की उपर, 20% का depreciation, 20 divided by 100, यह हो जाएगा 1290 का depreciation, then closing balance बचेगा, तो लिखेंगे by balance cd, टोटल कर लेगे, यह हो जाएगा 6450, credit side भी 6450, then closing balance बचेगा 5160, इसके बाद second year में higher purchaser open कर लेगा इसको, तो लिखेंगे to balance bd, 5160, then again depreciate करेगा, तो लिखेंगे by depreciation account, 5160 की उपर 20% से depreciate करेगा, 20 divided by 100, यह हो जाएगा 1032, then उसके बाद closing balance बच जाएगा, तो लिखेंगे by balance cd, टोटल कर लेगे, यह हो जाएगा 5160, and credit side be 5160, and then our closing balance बच जाएगा 4128, then इसको higher purchaser open करेगा और इसको depreciate नहीं करेगा, profit निकाल लेगे, to profit and loss account, total कर लेगे, उसके पाद कोई भी assets नहीं बचा है, वो sell कर दिया 5000, and credit side be 5000, हमारा profit हो जाएगा 872 का, यह हो गया हमारे question number 8 का solution, उसके बचा चाएगा 5960, बच्चे बच्चे मारे टूएएगा 512,